नमस्कार मैं हूँ गितिका पांडे और आप देख रही है तुड़े हिमाचल हमारे प्यारे राजे हिमाचल से चुड़े हुई खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल तुड़े हिमाचल को जरूर सब्सक्राइब करें और इसके साथ हिमाचल के किस जिले से आप ये वीडियो देख रही हैं कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं इस्टांप ड्यूटी विधेक के दौरां सत्पक्षवा विपक्ष में हुआ टकराओ विपक्ष ने सदन से किया वौक आउट इस्टांप जूटे विधेक में संशोधन को लेकर राजस्वमंतरी जगत सिंग नेगी ने दोपहर भोजन अफकाश के बाद स्टांप ड्यूटी प्रस्ताओ पेश किया इसमें महिलाओ के लिए 80 लाग तक की जमीन को खरीदने पर स्टांप ड्यूटी चार प्रतीशत ही रखे जाने का प्रावधान किया जो की पहले 50 लाग पर लगती थी इस पर विपक्ष के नेता जैराम ठाकूर ने कहा कि उन्होंने जो अब संशोधन किया है उसकी कौपी प्राप्त नहीं होई इसको लेकर दोनों तरफ से नोग जोख हुई और विपक्ष में सत्तापक्ष की कम संख्या की मौजूदगी के चलते इसे सदन में पारित करने के प्रयास के विरूद में सदन से वौका उच किया गया सांस्कृतिक कारिक्राम हमारी धरोहर को जिन्दा रखने में करते हैं मदद गती चातर कल्यान संग ने शनिवार को शिमला में वार्षिक सांस्कृतिक कारिक्राम का आयोजन किया कारिक्रम में विधानसबाद ध्यक्ष कुलदीप सिंग पचानिया ने बतोर मुख्यातिती शिर्कत की उन्होंने दी प्रज्वलित कर सांस्कृतिक कारिक्रम का शुभारम किया कारिक्रम में जिला कांग्रा और जिला चंबा की गद्धी समुदाय से जुड़े सैकरो शात्र मौजूद रहे जोरान शात्राओं ने गद्धी समुदाय की पुशाक में सांस्कृतिक प्रस्तुतिया दी इस अफसर पर चात्रों को संबोधित करते हुए विधानसबाद ध्यक्ष कुलदीप सिंग पठानिया ने कहा कि हमारा देश युवाओ का देश है दुनिया में सबसे ज़ादा युवा अगर किसी देश में हैं तो वो भारत में हैं परवता रोहन संस्थान मनाली में चल रहे प्रशिक्षान शिविर के 40 प्रशिक्षों ने 17,600 फीट उठी फ्रेंशिप पीक को पतै कर लिया है तेश भर से 45 प्रशिक्षों संस्थान के 212 वे अडवांस माउंटेन इनिंग प्रशिक्षान शिविर में भाग ले रही हैं शिविर के दोरां संस्थान के अनुभवी प्रशिक्षक प्रशिक्षों को परवता रोहन के सभी गुर्ष से खा रही है ये प्रशिक्षन शिवेर 30 अगस्ते चल रहा है जो कि 26 सितंबर को संपन होगा आमिर खान ने हमाचर प्रदेश को दिये 25 लाग सीम सुखु ने जटाया एक्टर का आभार सूपरस्टा आमिर खान बॉलिवूड इंडस्ट्री के एक मचे हुए एक्टर हैं वो ना सिर्फ अपनी एक्टिंग बलकी दिलदार अंदास के लिए भी जाने जाते हैं उन्हें कए बार पेड़ित लोगों के लिए मदद का हाथ बढ़ाते हुए देखा गया वही हाल है में आमिर खान ने हिमाशल प्रदेश को 25 लाख रुपे का अंच्टान मुख्य मंतरी आपदा राहत कोश दो हजार तेईस में दिया है शात्रो को 5 अक्टूबर तक बैंक खाता और आधार नमबर ठीक करवाने का मौका केंदर सरका ने पोस्ट मैट्रिक स्कॉलर्शिप 2021 के लिए शात्रो को 5 अक्टूबर तक बैंक खाता और आधार नमबर ठीक करवाने का मौका दिया नैशनल स्कॉलर्शिप पोटल पर शात्री से दुरुस्त करवा सकते हैं इस औरान विभाग ने 32 चात्रो की सूची जारी की विभाग ने साफ किया कि यदि उक्त तैबधी में बीन चात्रों ने आधार नमबर और पैंक खाता सही नहीं करवाया तो उन्हें चात्रवत्ती राशी नहीं मिलेगी उनके खाते में ये राशी क्रेडिट नहीं होगी चार दिनों से नौकरी बच्चाने में जुटे हैं कोविड वॉरियर्स मौनसों सतर में अपनी नौकरी बचाने और लिखित रूप से आश्वासन मिलने तक मांगो पर अधिक राजिक के रियल कोविड वॉरियर्स चौथे दिन शनिवार को बैठे हुए हैं रात खुले आसमा तले बीत रही है और दिन में वर्शा के बीच भी इनकी होसले नहीं तोर पाई इनके घरों में 30 सितंबर को सिवाइस समाप्थोने के पत्र विभाग की ओर से भेजे जा रही हैं जबकि ये वारियर्स शिमला में अपनी नौकरी को जाते देख तड़ा पुठी है खोड का जो फैसला आएगा उसके तहत होगा काम फोर ले इनवा एनच निर्मान पर बोले विक्रमा दित्यस सिंग शापूर बाजान में भूमी अधिगरण न होने से रास्टिय उच्चमाद निर्मान को लेकर उत्पन हुई स्थिति का मामला सदन में उठा शापूर से विधाय केवल सिंग बठानिया ने शनिवार को नियम बासर्ट और ध्याना कर्शन प्रस्ताओ के तहट ये प्रस्ताओ सदन में रखा उन्होंने कहा कि एनच शे आई ने जब शुरू में इसका सर्वे किया था तो रिपोर्ट को चौर थी जब हुआ दिक्रहन शुरू होने का काम प्रारम हुआ तो अलाइन्मेंट रिपोर्ट को बदला गया रेल्वे ट्रैक बिछाने के लिए अंबाला जाल अंधर दिल्ली से बुलाए सौक कर्मचारी शिमलावा सोलन के बेच शुष धरोहर रेल्वे ट्रैक को बहाल करने के लिए मरमत का कारे उद्धतर पैज़ जारी है समन हिल के समीब शतिगरस्त हुए रेल्वे ट्रैक को ठीक करने के लिए रेल्वे प्रबंदन ने अंबाला जालंधर दिल्ली से सौक कर्मचारीों को बुलाया है और ये लोग ट्रैक बिछाने के कारे में जुच गए बीते कई दिनों से इस ट्रैक को ठीक करने का कारे चारी है और विशेश काड़ा लगा कर ब्रिज को ठीक किया गया है और अब यहाँ पर ट्रैक बिछाने का कारे शुरू हो गया है बार बार दवाईयों के सैंपल फेल होना चिंता जना कानून बदला जाए पूर मुख्यमंतरी शांता कुमार ने कहा कि हिमाचल के दवाईयों द्योग में बनाई दवाईयां बार बार सैंपल फेल होना चिंता जनक है हिमाचल की बारा दवाईयां फेल होने का समाचार भी आया कुछ समय पहले समाचार आया था कि 6 मास में हिमाचल की 93 दवाईयों के सैंपल फेल हो गए उन्होंने कहा कि भारत दवाईयों द्योग उत्पादन में पूरे विश्य में एक अग्रणी स्थान रपता है सस्ती जन्रिक दवाईय बनाने में भारत को विश्य की फार्मेसी भी कहा जाता है इस सुद्योग में करोडों रुपे लगे हैं और हजारों लोगों को रोजगार मिल रहा है शिक्षा विभाग ने जारी किया जेबीटी के पदों का जिलावार ब्योरा प्रारंबिक शिक्षा विभाग ने जेबीटी के भरे जाने वाले 2521 पदों का जिलावार ब्योरा जारी किया इसके तहट मंडी में जेबीटी के सबसे जादा पद भरे जाएंगे इस दिले में जेबीटी के 563 पद भरे जाएंगे राजी बिंदल बोले चोड़ा मैदान में सरकार के खिलाब धरना प्रदर्शन करेगी भाचपा राज़ा भाचपा सुवार को विधानसभा का घेराओ करेगी और चोड़ा मैदान में सरकार के खिलाब धरना प्रदर्शन इस सम्बंद में भाज़पा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजी बिंदल और नेता प्रतिबक शेराम ठाकूर ने रांसभा परिसर में प्रेसवार्ता कर जानकारी थी चमबा की दो बेचियों ने राज़ी स्रिय कुष्टी में जीते स्वनपदक मंडे जिले के सुन्दर नगर में राज़ी स्रिय कुष्टी प्रतियों गिता में चमबा जिले की दो बेचियों ने स्वनपदक जीते अटल मेडिकल विश्विद्याले इस दिन से शुरू होगा M.D.M.S.O.D.N.B. की ओनलाइन काउंसलिंग का तीसरा राउंड अपच्छे सितंबर से शुरू होने जा रहा है इसके लिए अटल मेडिकल और अनुसंधान विश्विद्याले नेच्चॉक ने काउंसलिंग का संशोधित शेडियूल जारी कर दिया है अज़ानक लगी आग से तीन गउशालाएं, तीन रसोई घर राक वा एक व्यक्ती जुलसा उपमंडा सलोनी के खनी गाउं में आग लगने से तीन गउशालाएं और तीन रसोई घर जलकर खाक हो गए इस खटना में एक व्यक्ती बुरी तरह से जुलस गया उसे उपचार के लिए नागरी का स्पताल की हार पहुँचाया गया यहां प्रात्मे कुपचार के बाद चेकिस्तको निकायल को मेडिकल कॉलेज जमबा रेफर कर दिया घर्टा में लाको रुपे का नुकसान हुआ है कालका शिमला नेशनल हाईवे पर ट्रक पल्टा चपेट में आने से रहगीर की माद दो घाया कालका शिमला नेश पाँच पर धर्म पुचोप पर एक ट्रक की चपेट में आने से एक व्यक्ति की म्रत्य हो गई हाथसा शनिवाज शाम करीब 6 बजे हुआ इसमें ट्रक चालक ने नियंतरन को दिया और अचानक सड़क पर पलट गया जिसकी चपेट में रहगीर आ गया जबकि दो अन्य लोग खायल हुए एसानिया लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी पुलिस ने मौके पर पहुचकर मामले की जाच परताल शुरू कर दी है